हलो फोडी इस त्योहरों का सीजन शुरू हो गया है तो चलिए आज बनाता है घेवर वो भी घर पे यहाँ पर मैंने तीन बड़े चमज घी लिया है जिसको थोड़ा सा गरम कर लिया था और उसके बाद उसमें एड़ करना है चार से पाँच आईस क्यूब और उसको सेम डारेक्शन में दो से तिन मिनिट तक अच्छे से मिक्स करना है तो जब उसमें से ऐसे मखन separate हो जाए उसके बाद ice cube निकाल देंगे और उसमें add करना है आधे कब जितना मैदा और एक स्पून बेसन साथ में एक स्पून आटा इन सभी dry ingredients को अच्छे से पहले mix कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे ठंडा दूद लेना है एक कब जितना दूद लिया है और उसको add करके अच्छे से mix कर देंगे और lumps free batter prepare करने के लिए उसको mix में add करिए और दो मिनिट तक अच्छे से चला लीजे तो देखिए बिल्कुल ऐसा consistency का batter prepare हो जाना चाहिए अगर थिक लगे तो थोड़ा सा दूद आप और add कर दीजे और अब मैंने यहाँ पे oil गरम करने रखा है जिसमें मैंने एक ऐसा stand रख दिया है और किसी भी portal या किसी चीज की ज़रुरत नहीं है आप इसे spoon की मदद से 20 से 25 spoon जितना add करेंगे तो यह अच्छे से जालीदार बन जाएगा और साथ में ही बीच में हमें थोड़ा सा खड़ा करते रहना है और बस यह step repeat करते हुए ऐसे golden brown हो जाए तब तक के लिए घेवर को पका लेना है तो same process से हमें सारे ही घेवर को अच्छे से fry कर लेना है तो दोनों ही तरफ से golden brown हो जाना चाहिए तब तक के लिए हमें घेवर को fry कर लेना है और अब यहाँ पे मैंने normal चाशनी बनाया था शुगर और पानी का तो उसमें घेवर को dip कर देंगे और अब हम बनाएंगे रबडी तो यहाँ पे मैंने एक कप दूद लिया है मिल्क पाउडर मैंने एड़ किया है और इन सभी ट्राइंग्रिडेंट्स को अच्छे से पहले mix कर देना है और इसको तब तक के लिए उबालना है जब तक कि यह थिक consistency का नहीं हो जाता और हम रबडी को constantly mix करेंगे जिसे कि यह pan पे चिपके नहीं और lumps free हो जाए तो देखिए यह thickness बिल्कुल perfect है रबडी का अब flame off कर देंगे तो यहाँ पे मैंने घेवर पे रबडी apply कर दी है और उसको अपने मन पसंदिदा dry fruits के साथ आप गानिश करें साथ मैं मैंने थोड़े से rose petals भी add किये थे तो यह super tasty, super delicious घेवर बन के तैयार है वाकई में यह बहुत ही tasty बना था अगर आपने अभी तो की recipe ट्राई नहीं की है तो एक बार ज़रूर ट्राई करेगा आप भी खाई और खुश रहिए happy tummy with Amy के साथ thanks for watching